निम्सक्राइब दोस्तों मैं कुलवेंत और आसावी का सवागत है आपके पर चल्रेट प्रूडे स्पॉर्ट टिप्स पे दोस्ताज बात करें जा रहे हैं चैनल लिंग फैंस का बिजनस शुरू कर कर कैसे आप अच्छी कासी कमाई कर सकते हैं कैसे यह बिजनस होगा आगे जोग बिजनस कर रहे हैं, अब तो सरकार भी काफी मदद कर रही है बिजनस को करने में, तो आपना बिजनस करना बहुत ही आसान हो गया है, ऐसा ही एक बिजनस है, चेन लिंक्पा बिजनस का ऑफी का borrow करने बैं। security का है बहुत ज़्यादा demand होने की कारण इसमें profit भी अच्छा होता है ये एक सदावार business है बहुत कम ही लोग इसका business कर रहे हैं पर जो कर रहे हैं वो अच्छी कासी कमाई भी कर रहे हैं आप भी इसी कभी नोच शुरू कर एच्छी कासी कमाई कर सकते हैं कैसे होगा ये business दोस में से आपको 30% government से subsidy मिल जाती है यानि ये एक जबरदस business है आप इसके लिए bank से loan भी ले सकते हैं इसका raw material यानि जो wired roles होते हैं वो आपको आप तक सब खर्च मिला कर 40 उपर प्रति किलो पहुंचता है chain link fence का business global business है इसकी इंडिया में काफी demand है जैसे जैसे इंडिया develop हो रह रही है chain fencing machine को handle करना बहुत ही आसान है कोई भी इस handle कर सकता है जैसी customer की requirement है वैसी आप chain fencing बना सकते हैं wire का एक coil होता है उसे machine में लगाया जाता है और वो die तक जाता है जिस size की chain fencing बनानी है उस हिसाब की die लगानी पड़ती है फिर इसका roll बनाया जाता है और आप इसे market मे sale कर सकते हैं इसका raw material local में मिल जाता है raw material के contact number आपको machine विगता से मिल जाएंगे 40 रुपय प्रती किलो का raw material आप तक पहुंचता है और आपकी 3 रुपय manufacturing cost रहती है जिसमें labor maintenance power आती है इसकी market में sale होती है 53 रुपय प्रती किलो के हिसाब से यानि आप प्रती किलो 8 से 10 रुप production कर सकते हैं यानि आप इस machine से हर महीने लाखों की कमाई कर सकते हैं इसकी demand जादा है और manufacturer कम है आप असानी से इसे बेश सकते हैं गवर्मेंट के tender भी आते हैं आप उसे burger tender ले सकते हैं आप private tender भी ले सकते हैं ये खेतों में भी लगाया जाता है express highway ये दोनों साइड लगता ह गवर्मेंट का ये rule आ गया है जमीन की security के हिसाब से fencing लगाई जाती है अपनी city और पास की city में hardware वालों से भी sale कर सकते हैं आप direct खेतों में भी इसे sale कर सकते हैं इसके लिए government का license लेना पड़ता है small scale industry का license लेना पड़ता है जिला उद्योग के अंदर से license लेकर business शुरू क पर सकते हैं इसमें ये 30% सबसिटी गवर्मेंट से मिल जाती है ट्रेनिंग भी आपको मशीन विकरता से मिल जाती है सबसिटी के लिए आपको सीए से project report बना कर जिला उद्योग में जाकर बैंक में थूट लोन ले सकते हैं और सबसिडी ले सकते हैं मशीन विकरता के contact अमर म भी ना करें बाकिसे आप जानते हैं दोस्तों क्या क्या करना होता है उम्मीद करता हूं दोस्तों पसंद आई हुए अगर आप ने भी तक हमारा चाल सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्ली चनल को सब्सक्राइब को लीजिए ताकि नई विडियों के लिए निका बोबो ध सन्यवाद मैं आपसे फिर मिलूँगा है ने विडियों के साथ तब तक के लिए जाय हिंद वंदे मातरम